हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia millia islamia में class 11 science arts and commerce में एडमिशन लेने के लिए जो भी स्टूडेंट इस बार एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले हैं, आज की इस वीडियो में Jamia millia islamia के स्कूल के Admit card के बारे में बात करेंगे। फाइनली आपका Admit card Jamia की ओर से रिलीज़ कर दिया गया है। आपको इसके लिए गूगल पे जाना है और सर्च कर लेना है jmi और इसके बाद आपको इस तरीके से स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको जो आपने Jamia का फॉर्म अप्लाई किया था वो इस वाले लिंक से फॉर्म अप्लाई किया था। तो अभी आप क्या करेंगे, इसी लिंक पे क्लिक करेंगे, apply for admission in Jamia school 11 arts science and commerce. इस पर साइंस यानी तीनों का है। इस पर जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके का डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे अब आपको साइन इन वाले पैनल पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे दो बातें बता रहा हूँ। पहली बात ये कि अगर आपने खुद से फॉर्म अप्लाई किया है तो आपने एक ईमेल आईडी और पासवर्ड यूज़ किया होगा, वही ईमेल आईडी पासवर्ड यूज़ करके सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। या फिर अगर किसी साइबर कैफ़े से फॉर्म फिल कराया होगा तो भी आपने एक ईमेल आईडी और पासवर्ड यूज़ किया होगा और वही ईमेल आईडी पासवर्ड सबमिट करके लॉगिन कर लेंगे। या फिर अगर आपको लगता है कि हमें पासवर्ड भूल गए हैं तो फिर आप क्या करेंगे, जिस ईमेल से आपने फॉर्म अप्लाई कराया था या जब आपने फॉर्म फिल करवाया था तो आपने आपको साइबर कैफ़े वाले ने एक फॉर्म दिया होगा, मतलब प्रिंट फॉर्म कह लीजिए या फॉर्म अप्लाई करने का एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म कह लीजिए, वो उसी में ही आपका पूरा डिटेल था कि Jamia में मैंने फॉर्म अप्लाई किया और उसी में ही आपका ईमेल आईडी भी मेंशन है। तो आपको करना ये है कि ऑलरेडी जो आप जिस ईमेल से आपने Jamia का फॉर्म फिल किया उसी ईमेल पे एक ईमेल आया है एडमिन के नाम से, और उस एडमिन के ईमेल में ही आपका एक सेपरेट ईमेल, मतलब उसी में ईमेल भी लिखा हुआ और पासवर्ड भी लिखा हुआ है। हालांकि आपको ईमेल आईडी मालूम होगा लेकिन पासवर्ड उसी में ही मेंशन होगा, वही पासवर्ड यूज़ करके सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। अगर कोई स्टूडेंट पासवर्ड भूल गए हैं तो फिर फॉरगेट पासवर्ड पे जाकर यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे अपना ईमेल आईडी टाइप करेंगे और उसके बाद रीसेट पे क्लिक करेंगे तो फिर आपके पास पासवर्ड चला जाएगा। कब? अगर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे तो। लेकिन हम फिलहाल एक ही स्टूडेंट का लॉगिन करके हम दिखाते हैं। तो Admit card कैसे लाइक डाउनलोड होगा वो पहला प्रोसेस मैं बता दिया कि यहाँ पे आपको पहले ईमेल आईडी पासवर्ड यूज़ करके सबमिट बार पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं मैंने ईमेल आईडी टाइप करा है और पासवर्ड भी। अब इसके बाद सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट बार पे क्लिक करेंगे इस टाइप का डिटेल शो करने लगेगा। स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो देखिए अब इसके बाद आपके एग्जाम का Admit card, इससे पहले मैंने Admit card पे वीडियो बनाया उसमें बताया था कि देखिए आपको एग्जाम का Admit card कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब इस पर हम आपको क्लिक करते हैं, मतलब इस पर आप क्लिक करेंगे जैसे ही तो अब ओपन होगा न्यू आइकन। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके से थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो देखिए इस तरीके से आपका Admit card शो कर रहा होगा। बीच में मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि जो भी स्टूडेंट Jamia में 11 science arts and commerce का इस बार एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, स्टूडेंट फॉर टीम की ओर से अभी आप लोगों के लिए Mock test स्टार्ट किया गया है, जिसमें आपके 5 Mock test रहेंगे। जिस भी कैंडिडेट्स को ज्वाइन करना हो मात्र 149 में या 150 रुपीज़ में आपको Mock test प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक whatsapp नंबर मिल जाएगा, आप उससे whatsapp करके डायरेक्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। लेकिन याद रखिए उस मॉक में आपको जो क्वेश्चन पेपर जो रहेगा, ये मॉक का जो पेपर रहेगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश वर्जन में रहेगा, इंग्लिश मीडियम में रहेगा। तो जिस भी कैंडिडेट्स को ज्वाइन करना हो 149 का है, 11 science arts and commerce सभी के लिए ज्वाइन करने के लिए आप whatsapp कर लीजिएगा, या मैं यहीं पर आपका नंबर मेंशन कर दे रहा हूँ 747945, आप उसके बाद 7442 नेक्स्ट इसका आगे का नंबर है, या फिर से लिख देता हूँ अच्छे से।
तो यहाँ पे आपको दिख गया है seven four seven nine four five seven four four two, ये नंबर, इस नंबर whatsapp कर लीजिएगा। अब आगे का सीन समझाते हैं। सीन ये है कि अगर आप देखेंगे तो ये इलेवन साइंस के स्टूडेंट है और अभी Admit card आना शुरू हो गया, आप खुद से डाउनलोड करके चेक कर लीजिएगा। इनका सेंटर देखा है तो गेट नंबर 23 जो कि Jamia में ही है, यानी Jamia के कैंपस में ही गेट नंबर 23 है, वहाँ सेंटर पड़ा है। बिल्डिंग का नाम मेंशन है for inter disciplinary research in Ramanujam block में। अब इसके आगे क्या करेंगे, यहाँ पे व्यू एंड डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देखिए थोड़ा सा कि यहाँ पे क्या क्या Admit card पे डिटेल्स शो कर रहा है। रोल नंबर, किस डेट में टेस्ट है, कौन से टाइम पे टेस्ट है, रजिस्ट्रेशन नंबर, कोर्स, इसके अलावा आपका नाम, फादर्स नेम, आपका ये कैटेगरी, इसके अलावा इसके बाद जो है सेंटर आपको कहाँ पड़ा है वो दिख रहा है। इसके बाद ये सेक्शन गैप दिख रहा है। आपको क्या करना है, अब इस Admit card को किसी साइबर कैफे से प्रिंट करा लेंगे या लैपटॉप से प्रिंट करवा के निकलवा लीजिए, कम से कम दो जीरोक्स निकलवा लीजिए इसका, ठीक है। आपका सेंटर कहाँ पड़ा गया यहाँ से ये पता चलेगा, मतलब जिस भी स्टूडेंट का सेंटर कहाँ गया है यहाँ से पता चलेगा। जब आपका एंट्रेंस होगा, जिस दिन आपका टेस्ट होगा उस दिन आपको ये जो है Admit card लेकर जाना होगा और इस वाले सेक्शन में आपको फोटो एक लेकर जाना होगा और एक पासपोर्ट साइज, मतलब दो फोटो अपने पास रखेगा, एक फोटो आपको यहाँ लगा देना है और एक फोटो अपने पास रखना है। अब इसके बाद स्क्रॉल करते हुए हल्का से नीचे आएंगे। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टूडेंट का सिग्नेचर यानी आपका सिग्नेचर दिखेगा, अगेन कैंडिडेट सिग्नेचर। तो जब जिस दिन आपका टेस्ट रहेगा ना, एग्जाम हॉल में जाने के बाद इनविजिलेटर जब रहेगा उस टाइम यहाँ पे साइन करेंगे, यहाँ पे इनविजिलेटर अपना खुद साइन करेगा। इसके बाद अब आप देखिए कि एग्जाम हॉल में क्या क्या, ये बेसिक गाइडलाइन है जिसको इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है कि क्या क्या आपको लेकर जाना होगा। मैं थोड़ा सा बता दूं यहाँ पे इन शॉर्ट में। पहली बात तो यह है कि आपके पास Admit card होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, कोई भी आईडी प्रूफ, आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, कोई भी एक आईडी प्रूफ या कॉलेज आईडी कार्ड। तीसरा ये कि आपके पास पेन या पेंसिल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको मालूम है कि ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन होगा और ओएमआर शीट होगा। हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। इसके अलावा यह है कि आ, मतलब आईडी प्रूफ में एक तो Admit card हो गया, एक आईडी प्रूफ हो गया और एक पेन हो गया, मिनिमम ये तीन चीज़ें। इसके अलावा वॉच, कैलकुलेटर, ये सब ले जाने की ज़रूरत नहीं है। यही है, ज़्यादा कुछ नहीं है। जैसे ये कि पहले ये कह रहा है कि आपके पास Admit card होना चाहिए, आ, दूसरा ये कह रहा है कि क्योंकि Admit card वो सबमिट कर लेगा, ओएमआर शीट मिलेगा तो ओएमआर शीट में डिटेल जो भी हो सही से फिल करेगा, कोई भी उल्टी सीधी चीज़ नहीं करेगा, डिसिप्लिन मोड में रहेगा। आपको टेस्ट सेंटर पे कम से कम आधा घंटा पहले या एक घंटा पहले आपको पहुंचना है, ये कहा जा रहा है इसमें। इसके अलावा वही आईडी प्रूफ के तौर पे जैसे पॉइंट नंबर 15 पे देखें तो इन्होंने बोला है कि जो है आपके पास कोई भी आईडी प्रूफ रहना चाहिए। आ, बाकी एग्ज़ाम हॉल के टाइम में अब एक है कि आने वाले टाइम में हम एक वीडियोस बनाएंगे कि आपको एग्ज़ाम कैसे होगा, ओएमआर शीट कैसे फिल करना है, इस पर हम आपके लिए स्पेशल वीडियो लाएंगे, उसको देख लीजिएगा। बाकी मॉक ज्वाइन करने के लिए नंबर बता दिया, ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिए। सिर्फ चार ही चीज़ें लेकर जाना है, मैंने पहले बता दिया, Admit card, कोई भी आईडी प्रूफ, पेन पेंसिल, और अगर बहुत हुआ प्यास लगता है तो वाटर बोतल।
और ज़्यादा कुछ ले जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ओ एम आर सी वगैरह वहीं मिलेगा। बैग वैग ले जाने की ज़रूरत नहीं है, मोबाइल लेने लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ ये है कि अगर आप सिर्फ स्टूडेंट जाते हैं तो अगर jamia कैंपस में आपका एग्ज़ाम होता है तो आपको बैग रखने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन अगर कहीं और सेंटर पड़ा है तो वहाँ उसकी कोई गारंटी नहीं है, हो सकता है आपका बैग चोरी भी हो जाए। लेकिन jamia में कुछ हद तक ध्यान दिया जाता है, ये सब नहीं होता है, तो ये ऑप्शनल रहेगा। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि आने वाले टाइम में रिजल्ट्स वगैरह जो भी चीज़ होगा आपको यहाँ पे पता चलता रहेगा। Thank.